असलाम लेकुम वेरोज आप देख रहे हैं फोन वेर लाइफ आज एक तफ़ा फिर आपको स्क्रीन नजर आ रही है जो के है TCL का एक और मॉडल और यह है TCL S6500 यह है Budget Smart TV Android TV इससे पहले भी हमने TCL के एक मॉडल का स्मार्ट TV का रिव्यू किया था जो कि 55 इंच की आपको LED मिल रही थी लेकिन यह है 32 इंच की यानि कि यह चोटी है उससे तो जाहरे इसमें फीचर्स भी जो है वो डिफरेंट आपको मिलेंगे उसमें कुछ अल्टर इवां है कि यह जो है Official TV पिशावर जलमी है यानि कि जो है TCL Brings जलमी TV तो अगर आप यह TV पर्चेस करेंगे इसके साथ पर्चेस करने के साथ साथ आपको Lucky Draw में आपका नाम भी एट किया सकता है यानि कि जो भी विनर होंगे तो वो PSL जा सकते हैं यानि कि दुबई जा सकते हैं औ कोई कैप अगर आपको मिलें जो कि आप अगर जाना जाहें PSL मैच देखने तो आप स्पेशली जलमी के मैच के लिए वो जो है बॉक्स इस्तमाल कर सकें कुछ फीचर्स को डिसकस करेंगे कि इसमें कौन से फीचर्स हमें दिये जा रहे हैं Google Assistant भी इसमें मौजूद है जैसे आप अपने smartphone को यूज करते हुए आप अपना smart TV भी यूज कर सकते हैं और यह जो size में है बहुत ideal size है आप अपने bedroom में इसको easily fix कर सकते हैं इससे पहले जो हमने review किया था smart TV का वो थी तो 55 inch लेकिन वो भी बहुत amazing थी लेकिन यह क्यूंके है budget smart TV तो easily आपकी budget में रहते हुए आप इसको purchase कर सकते हैं well views इसमें एक HDR का function आपको मिलेगा Netflix से मौजूद है YouTube Chromecast built-in है इसमें IPQ engine भी मौजूद है और यह full HD 1080p resolution के साथ आपको मिलेगा यानि कि अगर आप smart phone से आप smart TV पर shift होना चाते हैं तो आप Chromecast use कर सकते हैं और easily Wi-Fi से भी connect कर सकते हैं यह TV आपको AI technology के साथ मिल रहा है कुछ video मैंने बनाई है यानि कि कुछ videos मैंने play की हैं इसमें कुछ HD video भी मैंने play की हैं तो आप देख सकते हैं कि इसमें जो है वो किस तर आपको result feel होगा well अब थूड़ी सी मैं इसके settings के दरफ चलूँ जी जनाब यह हमने YouTube खोला है तो YouTube पे मुझे नहीं जाना मुझे पहले इस TV की settings पे जाना है कि इसमें हमें कौन-कौन से जी जैसे कि मैं आपको बता रही थी कि यहाँ पे इसली आप Google Assistant पे जाकर सर्च कर सकते हैं कोई भी TV या movie shows और गयरा कर सकते हैं यहाँ पर आपको apps का option दे रहा है Netflix का direct आपको option मिल रहा है trending क्या क्या चीजे चल रही है वो है यहाँ पे आप setting में जाके भी setting कर सकते हैं यह T channel है T channel पे वह चीज आपको मिलेंगी जो कि trending में आपको मिलेंगी यह media center आपको मिल रहा है YouTube का Google Play का एक option आपको मिल रहा है TV अगर अपनी जितनी भी favorite apps है वो add करना चाते हैं like play store पे जाके तो हम settings में जाएं तो settings में आपको क्या मिलेगा यहाँ पर settings में यहाँ पर network inputs google cast जैसे कि मैं आपको बताया यह आपको पास apps का option है screen saver storage and reset अगर आप अपनी memory देखना जाते हैं कि कितनी use हुई है यह TV यह about आपको मिल रहा है कि about में ए टीवी का model वगेरा में तमाम चीज और लेंग्विज अगर आप change करना चाते हैं home screen पे जाना चाते हैं search, google, speech, accessibility and इसके साथ यह तमाम यहाँ पर option मौजूद है तो मैं जाना चाहूंगी home screen पे यहां के customized channel आप अपनी जो है जो जो आपको जो है वो changing करनी है जो अगर आप अपनी home screen पे चा रहे हैं कौन-कौन सी changes करना यहां से आप setting कर सेते हैं अपनी TV की जो भी अगर आपको sound से related कुछ जो है वो changes करनी है audio यहां पे advanced setting आ रही है और यहां पर picture में हम जाके अगर देखें तो picture में आपको क्या मिल रहा है picture preset backlight and इसके साथ format क्या चाह रहे है screen mood आप क्या चाह रहे है over scan dynamic backlight micro dimming इसमें जो feature है वो भी मौजूद है and इसके साथ motion clarity आपकी मरजिया आप on करे और off करें तो यह इसके कुछ features है और अगर मैं system में जाओ तो system में आपको क्या मिल रहा है system में भी आपको कुछ option मिल रहे है tea link environment and उसके आप home पे जा सकते हैं तो यह दिखें इसके कुछ option है यह आपके पास advanced settings है जी विरोस तो यह था TCL S6500 का review जो के आपको एक budget smart tv दे रहा है android tv दे रहा है तो अगर आपके मांड में कोई question हो कोई ideas हो या अगर आपको यह tv purchase करना है आपके मांड में कोई question है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं तो appreciate करना मत भूलेगा next time किसी और review के साथ या कुछ और update से सता होगी Till then take care, bye